Hello students, I welcome all of in my class. आज की इस क्लास में हम पढ़ेंगे क्लास ट्वेल्थ की बुक PANORAMA का फोर्थ लेसन Drought. Drought का मतलब होता है सूखा या अकाल। और इस पाठ को लिखा है शरद चंद्र चटर्जी ने। शरद चंद्र चटर्जी एक बंगाली लेखक थे और इन्होंने बहुत सारे फिक्शंस लिखे हैं और इनके अधिकांश जो लेख हैं उनमें कंटेम्प्रेरी जो सोशल कंडीशंस थी बंगाल की उसके बारे में लिखा है इन्होंने। तो let's start. लेकिन स्टार्ट करने से पहले यदि आपने मेरा चैनल अभी तक Subscribe नहीं किया है तो please Subscribe my channel first, जिससे कि आपको नवीनतम अपडेट्स प्राप्त हो सकें। इसके अलावा सभी बच्चे जो मेरा वीडियो देख रहे हैं अपनी अपनी बुक भी यदि खोल लें तो उनके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा, समझने में आसानी रहेगी। इसके अलावा ये भी कि पूरा लेसन ध्यान से देखें। तो let's start. The village was called Kashipur. एक बार कोई गांव था जिसका नाम काशीपुर था। It was a small village, ये एक छोटा गांव था। Its zamindar was smaller still, और उस गांव का जो ज़मींदार था, गांव छोटा था और ज़मींदार उससे भी छोटा ज़मींदार था। Yet his tenants dared not stand up to him, लेकिन फिर भी उसके जो टीनेंट्स थे वो उसके खिलाफ खड़ा होने का साहस नहीं करते थे। यानी जो काश्तकार थे उसके, वो उससे डरे हुए रहते थे। क्यों? कि he was so ruthless, क्योंकि वो बहुत ही रथलेस किस्म का आदमी था, यानी बहुत ही क्रूअल था, यानी एक तरीके से हम कहें तो बहुत ही क्रूर और निर्दयी था। It was the birthday of his youngest son. एक बार क्या हुआ कि ज़मींदार साहब के सबसे छोटे बेटे का बर्थडे था, जन्मदिन था। It was नून, दोपहर का वक्त था, और तारक रत्ना the priest, अब तारक रत्न एक जो पुजारी था, was on his way home from the landlord's house. वो लैंडलॉर्ड के हाउस से यानी ज़मींदार के मकान से अपने घर की तरफ आ रहा था। Where he had been offering prayer, जहाँ उसने प्रार्थनाएं की थी, offering prayers. It was nearing the end of May, मई के महीने का अंत होने वाला था। But not a patch of cloud could be seen in the sky, लेकिन आसमान में एक बादल का टुकड़ा भी दिखाई नहीं दे सका। The rainless firmament poured fire, और ऐसा लगता था जैसे आसमान से, यानी बादल विहीन आसमान से आग बरसी हो। प्योर्ड फायर यानी प्योर का मतलब टपकना या बरसना या गिरना, फायर यानी आग। फर्मामेंट का मतलब होता है स्काई यानी आसमान। The field in front in front यानी सामने का, सामने जो खेत था stretching out to the horizon जो आगे हॉरिजन तक फैला हुआ था, क्षितिज तक जो फैला हुआ था, स्ट्रेच हो रहा था। अब ये क्षितिज क्या होता है हॉरिजन? तो प्यारे बच्चों, जब ऐसी, एक ऐसा पॉइंट जहाँ धरती और आकाश मिलते हुए प्रतीत हों तो वो वो जो पॉइंट होता है वो हॉरिजन कहलाता है। तो वो जो हॉरिजन तक वो खेत फैला हुआ था, had broken up into tens of thousands of fissures in the burning blaze. तो क्या है कि उस खेत में अब चूँकि बरसात नहीं हुई थी तो हजारों हज़ार की संख्या में उस तपती हुई दोपहर के कारण, बर्निंग ब्लेज के कारण, यानी आकाश से जो आग उगल रही थी या आकाश से जो आग निकल रही थी उसके कारण वो धरती जो थी, ज़मीन जो थी, वो हज़ारों की संख्या में जो है फट गई थी, दरारें हो गई थी उसमें। And it looked as though and it looked as though the life blood of mother earth, और ऐसा लगता था जैसे कि मदर अर्थ का लाइफ ब्लड यानी धरती माता का जीवन रक्त, life blood was unceasingly flowing out, लगातार बह कर के बाहर आ रहा हो, थ्रो देम एज स्मोक, उन दरारों में होकर के as a smoke, as smoke मतलब धुआं के रूप में। If one gazed long at its rising flame like sinuous movement, और यदि कोई व्यक्ति ये जो धुआं के रूप में कुछ निकल रहा था दरारों में होकर के, यदि उस ज्वाला जैसी चीज़ को, यानी जो एक फ्लेम लाइक सिनियस मूवमेंट हो रहा था, यानी लपलपाती हुई ज्वाला जो हलचल के रूप में उन दरारों में होकर के निकल रही थी, यदि कोई व्यक्ति उसको देर तक देखे, it left him as it were dazed with drunkenness, तो वो देखने वाला व्यक्ति ऐसा महसूस करता था अपने आप को जैसे कि वो शराब पी करके मतवाला हो रहा हो। And at the end of the field beside the road, और उस फील्ड के अंतिम सिरे पर, end of the road, there stood the house of Ghafoor the weaver. उस खेत के अंतिम सिरे पर एक जो बीवर था जिसका नाम गफूर था, एक जुलाहा जिसका नाम गफूर था, उसका मकान स्थित था। Now that the mud walls were in ruins, और उस मकान की यानी उसका जो हाउस था उसकी जो मड वाल्स थी वो बिल्कुल रून्स में तब्दील हो गई थी, यानी जो मिट्टी की जो दीवारें थी वो खंडहर के रूप में दिखाई देती थी आजकल।
The courtyard touched the public highway, और उसका जो आंगन था वो आम रास्ते से बिल्कुल मिला हुआ था, उससे टच हो रहा था। एंड द इनर प्राइवेसी, और अंदर की जो प्राइवेसी थी घर की, was thrown on the mercy of the passers by, वो राहगीरों के दया पर छोड़ दी गई थी। कहने का मतलब यदि कोई राहगीर देखना चाहे तो सब कुछ खुला हुआ दिखाई देता था कि उसके मकान में क्या हो रहा है। Hey Gafoor, is anybody in? Called out Tarak Ratna, standing in the shade of a tree by the road side. यानी एक सड़क के किनारे एक पेड़ की छाया में खड़े होते हुए तारक रत्ना ने ज़ोर से आवाज़ लगाई कि अरे गफूर, क्या कोई अंदर है? What do you want? Father is down with fever, answered Ghafoor's little daughter. तो गफूर की एक छोटी बच्ची थी, उसने जवाब दिया कि पिताजी बुखार से पीड़ित हैं, यानी उनको बुखार हो रहा है, बुखार से पड़े हुए हैं। और what do you want, यानी आप क्या चाहते हो। Aged ten appearing at the door, जिसकी आयु दस साल थी और वो दरवाजे पर अपीयरिंग हुई, मतलब दिखाई दी। Fever, call the scoundrel, Tarak Ratna shouted. Tarak Ratna जोर से चिल्लाया, क्या कहा, बुखार हो रहा है, उस बदमाश को बुलाओ। The noise brought Gafoor out. अब ये जो शोरगुल हुआ उसके कारण गफूर खुद ही बाहर आ गया। शिवरिंग विद फीवर, जो फीवर से कांप रहा था, शिवर हो रहा था, मतलब कांप रहा था। A bull was tied to the old acacia, और एक बैल जो अहाते में यानी उस आंगन में बंधा हुआ था एक पुराने अकेसिया से, यानी एक पुराने बबूल के पेड़ से। That leaned against the broken wall, और वो बबूल का जो पेड़ था वो तिरछा होकर के टूटी हुई दीवार के की तरफ झुक रहा था, लीन हो रहा था। What do I see there, demanded Tarak Ratna, indicating the bull. तब तारक रत्ना ने बुल की तरफ इशारा करते हुए, यानी उस बैल की तरफ इंडिकेट करते हुए ता जो है गफूर से कहा कि what do I see there, मैं ये क्या देखता हूँ। Do you realise that the landlord will not tolerate this, कि तुम इस बात को क्या नहीं जानते कि जो लैंडलॉर्ड है वो इस चीज़ को सहन नहीं करेगा, टॉलरेट नहीं करेगा। टॉलरेट मतलब सहन करना। His face was crimson with indignation and the heat of the sun. उसका जो चेहरा था वो इंडिग्नेशन के कारण और हीट ऑफ द सन यानी सूर्य की गर्मी के कारण बिल्कुल क्रिमजॉन हो रहा था। क्रिमजॉन का मतलब लाल रंग का हो रहा था, सुर्ख लाल रंग। It was to be expected, ऐसी आशा की गई थी, that his words Should be hot and harsh कि उसके जो शब्द थे वो हार्स और हॉट होने चाहिए थे, यानी गर्म और कठोर होने चाहिए थे। But Ghafoor simply looked at him लेकिन गफूर ने ऐसा कुछ नहीं किया, यानी वो ज़ोर से नहीं बोला, क्रोध से नहीं बोला, बल्कि वो सिंपली यानी साधारण, सामान्य रूप से उसने देखा उसकी तरफ unable to follow the import of his words और यहाँ तक कि वो जो है तारक रत्ना के शब्दों में जो छुपा हुआ इम्पोर्ट था, जो मीनिंग थी, उसको भी वो समझने में जो है असमर्थ रहा। वेल सेड तारक रत्ना तारक रत्ना ने कहा कि ठीक है I saw it tied there in the morning and it is still there कि भाई मैंने इस बैल को जब मैं इधर होके निकला था सुबह के वक्त तो तब भी ये यहीं बंधा हुआ था एंड अभी भी ये यहीं पर बंधा हुआ है। If the bull dies your master will flay you alive तब तारक रत्ना ने आगे कहा कि यदि ये बैल मर गया, डाई हो गया तो तुम्हारा जो मालिक है वो तुम्हारी खाल उधेड़ देगा। फ्लाई you alive यानी तुम्हारे जिंदे की ही खाल उधेड़ देगा। फ्लाई का मतलब होता है खाल उधेड़ना। What shall I do father I am helpless तब गफूर ने तारक रत्ना से कहा कि मालिक, मैं क्या करूँ? I am helpless मैं बहुत ही असहाय हूँ हेल्पलेस हूँ। I have had fever for the last few days आगे उसने ये कहा कि मुझे पिछले कुछ दिनों से बुखार हो रहा था। I can't take him out to graze और मैं इसको बाहर चराने नहीं ले जा सकता ग्रेज करने नहीं ले जा सकता। ग्रेज का मतलब होता है चराना। I feel so ill मैं बहुत ही बीमार महसूस कर रहा हूँ। Can't you let him graze by himself तब तारक रत्ना ने कहा कि क्या तुम इसको अपने आप चलने नहीं छोड़ सकते थे? ग्रेज का मतलब चलना। ग्रेज बाई हिमसेल्फ यानी स्वयं ही चली आता ये इस तरह की भी तुम प्रबंध कर सकते थे। कहने का मतलब खोल देते इसको, ये अपने आप ही चली आता। Where shall I let him go father तब गफूर ने तारक रत्ना से कहा कि मालिक, मैं इसको कहाँ जाने देता? Where shall I let him go मैं इसको कहाँ जाने दूँ? People haven't threshed their paddy yet लोगों ने अभी अभी तक अपनी पैडी को थ्रेश नहीं किया है, यानी अभी धान में से भूसा नहीं निकाला गया है। It is still lying in the fields वो अभी भी खेतों में ही पड़ा हुआ है लाइंग लाइंग मतलब पड़ा हुआ। The straw hasn't been gathered और स्ट्रा अभी इकट्ठा भी नहीं किया गया। Everything is burnt to cinders हर चीज़ जल करके राख हो गई है सिंडर्स में बदल गई है गर्मी और धूप के कारण।
Everything is burnt to cinders, हर चीज़ जल कर के, धूप के कारण, सूखे के कारण जल कर के किसमें तब्दील हो गई है? सिंडर्स में। सिंडर्स का मतलब राख। There isn't a blade of grass anywhere, और कहीं भी मालिक जो है एक घास का तिनका भी नहीं है। ए ब्लेड ऑफ ग्रास यानी घास का तिनका। How can I let him loose, मैं इसको कैसे खुला छोड़ूँ? फादर, मालिक, he might start poking his nose into somebody's paddy or eating somebody's straw. और यदि मैंने ऐसा कर दिया, यानी इसको खुला छोड़ दिया, तो ये, ये जो बुल है ये कहीं जा कर के किसी भी व्यक्ति के खेत में जाएगा और उसकी पैडी में जा कर के मुंह मारेगा, यानी किसी के धान को खा जाएगा, और हो सकता है किसी, किसी के खेत में जा कर के ये भूसा भी खा जाए। But you can at least tie him in the shade, लेकिन कम से कम तुम इसे कहीं छाया में बांध सकते हो, समवेयर कहीं, and give him a bundle of straw or two to munch, और तुम इसको जो है एक या दो बंडल स्ट्रा के मंच करने के लिए दे सकते हो। मंच का मतलब चबाना। Hasn't your daughter cooked rice, क्या तुम्हारी बेटी ने चावल नहीं पकाया? Why not give him a tub of boiled rice water, क्यों नहीं इसको एक उबले हुए चावल का पानी दे देते? Let him drink it, इसको वो चावल का पानी ही पी लेने दो। Ghafoor made no reply, Ghafoor ने इसका कोई जवाब नहीं दिया। He looked helplessly at Tarak Ratna, उसने निसहाय होकर के, असहाय होकर के तारक रत्ना की तरफ देखा। And a deep sigh escaped him, और एक गहरी निश्वास छोड़ी, deep sigh. I see you haven't even got that much, मुझे पता है कि तुम्हारे पास ज़्यादा नहीं है। What have you done with your share of straw, तुमने तुम्हारे हिस्से के स्ट्रा का क्या किया, यानी भूसे का क्या किया। I suppose you have gone and sold it to satisfy your belly, मैं कल्पना कर सकता हूँ कि तुम गए होंगे और तुमने अपने पेट की आग बुझाने के लिए उसको बेच दिया होगा। Not saved even one bundle for the bull, तुमने इस बुल के लिए एक बंडल भी नहीं बचाया। How callous you are, तुम कितने कैलस हो, तुम कितने कठोर दिल वाले हो, callous. At this cruel accusation, इस हिंसक एक्यूजेशन पर, यानी जो ये एक्यूजेशन लगाया गफूर के ऊपर तारक रत्ना ने जो आरोप लगाया, Ghafoor seemed to lose the power of speech. तो ऐसा लगा कि जैसे गफूर कुछ, अ, जो है कहना चाह रहा हो, यानी गफूर का सब्र का जो बाँध था वो टूटता हुआ महसूस हुआ। This year I was to have received my share of straw. This year, this year I was to have received my share of straw, said Ghafoor slowly after a moment of hesitation. तब एक क्षण की रुकावट के बाद में, एक क्षण हिचकिचाने के बाद में गफूर ने धीरे से कहा कि मालिक ऐसा है, इस वर्ष यानी जो मुझे मेरे हिस्से का स्ट्रा मिलने वाला था, but the master kept it all on account of my last year's rent. उस भूसे को मालिक ने पिछले साल के मेरे रेंट के रूप में रख लिया, यानी मुझे नहीं दिया, यानी पिछले साल का जो मेरा रेंट था, जो किराया था, उसके रूप में मेरे उस हिस्से को रख लिया, मुझे नहीं दिया गया। Sir, you are our lord and master, I implored, falling at his feet. श्रीमान, आप हमारे मालिक हैं, मैंने निवेदन किया, इम्प्लोर किया, फॉलिंग एट हिज फीट, उनके पैरों में गिरते हुए। Where, where am I go if I leave your domain. मैंने ये भी कहा कि मालिक, यदि मैं तुम्हारा ये छोड़ दूँगा डोमेन, यानी इस राज्य को छोड़ दूँगा, तो मैं कहाँ जाऊँगा। Let me have at least a little straw, कम से कम मुझको थोड़ा सा स्ट्रा तो, अ, रखने, रख लेने दो। Let me have at least a little straw, कम से कम मुझे थोड़ा सा भूसा तो रख लेने दो। There is no straw on my roof, मेरे छत के ऊपर भी स्ट्रा नहीं है बिल्कुल भी। And we have only one hut, और हमारे पास सिर्फ एक झोंपड़ी है, एक हट है। In which two father and daughter live, और उसी झोंपड़ी के अंदर दोनों पिता और बेटी रहते हैं, यानी मैं और मेरी बेटी रहते हैं। We will patch the roof with palm leaves, यहाँ तक कि हमने हमारी जो रूफ की, यहाँ तक कि हमने हमारी जो ये झोंपड़ी है इसकी छत भी पाम लीव्स की बना रखी है। And manage this rainy weather somehow, और किसी तरह हम इस रेनी जो वेदर आने वाला है, ये जो बरसात का मौसम आएगा, उसमें हम किसी तरह गुजारा करेंगे। But what will happen to our Mahesh without food, लेकिन मालिक ये बताओ कि हम तो किसी तरह गुजारा कर लेंगे बरसात के मौसम में भी, लेकिन ये बेचारा जो महेश है तो बिना भोजन के इसका क्या होगा। ये महेश कौन है? ये महेश उस बैल का नाम है प्रिय बच्चों।
इंडीड, वास्तव में। So you are fond enough of Mahesh. अच्छा, तो इसका मतलब ये है कि तुम महेश को बहुत ज़्यादा चाहते हो। This is joke, क्या एक मजाक है? But this sarcasm did not reach Gafoor, लेकिन ये जो सार्केज्म था, ये जो व्यंग था, वो गफूर तक नहीं पहुंचा। But his sarcasm did not reach Gafoor, लेकिन ये जो तारक रत्ना का जो सार्केज्म था, जो, अ, व्यंग था, वो गफूर तक नहीं पहुंचा। But the master took no pity on me, लेकिन मालिक ने मेरे ऊपर कोई दया नहीं दिखाई। He went on, वो कहता चला गया। He gave me paddy to last only two months, यानी जितना धान मुझे दिया गया वो सिर्फ दो महीने ही चला। My share of straw was added to his own stock, और मेरे शेयर का जो स्ट्रा था, यानी मेरे बट का जो भूसा था, वो भी उन्हीं के स्टॉक में मिला लिया गया, उन्हीं के भंडार में मिला लिया गया। Mahesh didn't have even a wisp of it, और यहाँ तक कि महेश को उसमें से कुछ भी नहीं मिला, एक पूड़ी भी नहीं मिली। Well don't you owe him money, क्या तुम, तुम्हारे ऊपर उनका कोई उधार नहीं है, यानी तुम्हारे ऊपर उनका कोई धन उधार नहीं है। सेड तारक रत्ना अनमूव्ड, तारक रत्ना ने बिना हिले हुए कहा। Why shouldn't you have to pay, क्या तुमको उनका पैसा चुकाना नहीं चाहिए? Do you expect the landlord to support you, क्या तुम लैंडलॉर्ड से तुम्हारी सपोर्ट करने की अपेक्षा करते हो, यानी उनसे मदद की अपेक्षा करते हो? एक्सपेक्ट यानी अपेक्षा करना। But what am I to pay him with, लेकिन मालिक मुझे ये बताओ मैं किस चीज़ से उनका उधार चुकाऊं? We till four bighas of land for him, we, we till four bighas of land for him, हम उनके लिए चार बीघा ज़मीन जोतते हैं। But the paddy has dried up in the fields, लेकिन जो धान था वो खेत में ही सूख गया। During the droughts in the last two years, पिछले दो सालों के सूखे के कारण। My daughter and I have not even enough to eat, यहाँ तक कि मुझे और मेरी बेटी को खाने के लिए भी पर्याप्त नहीं है, यानी मेरी बेटी को और मुझे खाने के लिए भी पर्याप्त खाना नहीं था। Look at the hut, हमारी झोंपड़ी की तरफ देखो। When it rains, जब भी बरसात होती है, it spent When it rains, यानी जब भी बरसात होती है, I spend the night with my daughter huddled in one corner. तो मैं मेरी बेटी के साथ सिकुड़ करके इस झोंपड़ी के किसी कॉर्नर में बैठ जाते हैं। We can't even stretch our legs, यहाँ तक कि हमारी हालत ये होती है कि हम टांग भी नहीं पसार सकते, स्ट्रेच नहीं कर सकते। लुक एट महेश, और ये महेश को देखो आप। You can count his ribs, तुम इसकी पसलियाँ भी गिन सकते हो। रिब्स, रिब्स यानी पसलियाँ। Do lend me a bit of hay for him, मुझे उसके लिए थोड़ा सा चारा उधार दे दो। So that he can have something to eat for a day or two, जिससे कि एक या दो दिन के लिए उसको खाने के लिए कुछ मिल सके। And Gafoor sank down on the ground, और ऐसा कह के गफूर नीचे ज़मीन पर बैठ गया। एट तारक रत्ना's फीट, तारक रत्ना के पैरों पर। तो डियर स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम इतना ही देखेंगे और आगे का पार्ट अगले वीडियो में हम साथ मिलेंगे और फिर अगला पार्ट देखेंगे। अब अभी बहुत सारी चीज़ें होना बाकी है कि तारक रत्ना ने क्या किया, गफूर का आखिरकार क्या हुआ, और महेश जो एक बैल का नाम है उसकी और क्या हालत हुई, जो सूखा पड़ रहा था, क्या बरसात हुई या बरसात नहीं हुई, ये सारी चीज़ें हम इस पार्ट में जो भी घटनाएं होंगी वो अगले वीडियो में देखेंगे। तो dear students, that's all for today. See you again in next video. Till then keep watching my videos. Thank you very much for all of you for watching my video.